SD Sarkari Yojana यूट्यूब चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। उम्मीद आप सभी कामना करता हूं आप सभी ठीक होंगे, बेहतर होंगे। e shram card online दो मिनट में, मात्र दो से ढाई मिनट आपको e shram card बनाने में लगेगा। भारत सरकार का सबसे बड़ा ये कार्ड है जिसमें आपको योजनाओं का यो या फिर आपको जो डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर है, यानी कोई आपदा आई, कुछ भी आया, और ये e shram card का जो नोटिफिकेशन है उसके अंदर साफ अंकित किया हुआ है भारत सरकार ने कि कोई आपदा है जैसे कोरोना आई या अन्य हमें कोई भी मदद आम आदमी को पहुंचानी है, आम नागरिक भारतवासी को पहुंचानी है, तो वो हम e shram card का जो बैंक अकाउंट है जिसका e shram card होगा उसके खाते में वो पैसा हम डालेंगे। साथियों दूसरा इसके अंदर ये दो लाख रुपए एक लाख रुपए दुर्घटना होने पर अगर आप विकलांग होते हो, आ, आप फिफ्टी परसेंट विकलांग होते हो तो एक लाख रुपए देते हैं। अगर आप पूर्णतः विकलांग होते हो तो दो लाख रुपए मिलते हैं e shram card जिसका बना हुआ होता है। और अगर आपकी दुर्घटना में मौत होती है तो आपको दो लाख रुपए दिए जाते हैं। e shram card का ये बेनिफिट है। और सबसे बड़ा जो बेनिफिट है, फिर रिपीट करते हैं, इससे साथियों आपको क्या मिलता है, सीधा पैसा इसमें डाला जाएगा। जब भी भारत सरकार पैसा देगी इसमें डालेगी। तो वैसे भी चुनाव का मौसम आने वाला है, आप सभी को बताएं। दूसरा, इसमें सिर्फ यूपी सरकार ने डाला था पांच पांच रुपए की किस्त। तो दोस्तों इसमें किस्त के तौर पे पैसा आएगा आपका आगे भविष्य में कभी भी। तो ऑनलाइन घर बैठे आपको जो है मोबाइल फोन से ऐसे स्टेप बाय स्टेप बनाना है। अब हम आपको बनाकर दिखाएंगे। चैनल सब्सक्राइब जरूर करें। SD Sarkari Yojana यूट्यूब चैनल पर भारत के अंदर में मोदी सरकार की छोटी बड़ी योजना हो, भारत के अंदर में मोदी सरकार का कुछ भी ऐसा हो जिसका लेना देना आपसे हो, सटीक व विश्वसनीय दूंगा। PAN card, bank account, Aadhaar card हो, योजनाएं हो, पीएम किसान सम्मान निधि हो, e shram card का किस्त का पैसा हो, कुछ भी हो भाई मेरे साथ जुड़े हो तो ये नहीं कह पाओगे कि मुझे पता नहीं चला ये योजना कब आई कब चली गई। या तो जुड़े नहीं या देखते नहीं। एक बार फिर हाथ जोड़कर अपील करते हैं, सब्सक्रिप्शन एक नंबर होता है जो हमें मोटिवेट करता है, अधिक हौसला, ताकत व हिम्मत देता है। जो दूंगा भाई सटीक विश्वसनीय दूंगा। अब मैं ऑनलाइन मोबाइल फोन से फॉर्म भरकर आपको दिखाता हूं।
दोस्तों सबसे पहले आपको गूगल खोलना है, गूगल पर ई श्रम डालना है। उसके बाद रजिस्टर ऑन ई श्रम पर आपको क्लिक कर देना है और मैं यहाँ का सीधा आपको ये सेल्फ रजिस्ट्रेशन का सीधा लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप कुछ मत डालना गूगल पर। सेल्फ रजिस्ट्रेशन में आप जब खोल दोगे साथियों, यहाँ आधार नंबर डालना है। आधार नंबर के बाद आपको इंटर कैप्चा करना है, यहाँ ई पी एफ ओ नो कर देना है, ई एस I C no कर देना है। तो हम फिल करते हैं, उसके बाद सेंड ओ टी पी पर क्लिक कर देना है साथियों, उसके बाद ओ टी पी फिल कर देना है। जैसे ही आप ओ टी पी फिल कर दोगे, आपका पर्सनल पूरा डाटा जो आपका आधार कार्ड में वो खुल के आ जाएगा। Continue to enter other details पर आपको क्लिक कर देना है। साथियों जैसे ही आप क्लिक करेंगे, आपको यहाँ अपना रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर डालना है, फिर नीचे इमरजेंसी मोबाइल नंबर डालना है, मेल आईडी डालनी है, आप शादीशुदा हो विवाहित हो वो डालना है, मैरिड जो स्टेटस है, father name, special category, blood group difference, ये आपको इसमें फिल कर देना है। उसके बाद आपको नीचे आना है, नॉमिनी डिटेल डालना है। नॉमिनी डिटेल्स में आपको साथियों name, nominee date of birth, यानी पिता का आप कर रहे हो या माता को नॉमिनी बना रहे हो या भाई को, फिर उसका जेंडर सेलेक्ट कर लेना है, फिर उसका रिलेशनशिप आपको दिखा देना है, फिर उसका नॉमिनी का आपको एड्रेस डाल देना है और फिर नॉमिनी का मोबाइल नंबर आपको डाल देना है। उसका मोबाइल नंबर डाल के सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। दो मिनट का ये पूरा फॉर्म होता है ई श्रम वाला। उसके बाद आपको साथियों यहाँ से अपना रेजिडेंस वो सेलेक्ट कर लेना है, यानी स्टेट सेलेक्ट करना है, अपना हाउस नंबर डालना है, लोकेलिटी डालनी है, फिर अगेन स्टेट सेलेक्ट करना है, अगेन फिर आपको डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है, फिर इसमें आपको नीचे स्क्रॉल डाउन कर देना है। जैसे ही आप नीचे स्क्रॉल डाउन करते हो आपको परमानेंट एड्रेस सेलेक्ट करना है, रूरल शहरी हो तो अर्बन करिए, ग्रामीण हो तो रूरल करिए, हाउस नंबर डालना है, locality, state, district, sub category, pin code अपना डाल देना है। सेम आपने जो ऊपर फिल किया है वैसे ही करना है। फिर आपको सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे उसके बाद यहाँ आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन का खुलेगा, आप कितने पढ़े लिखे हो, तो आपको यहाँ से आठवीं दसवीं जो भी हो आप हो। फिर उसके बाद एजुकेशन सर्टिफिकेट आपको अपलोड कर देना है। फिर उसके बाद आपको मंथली इनकम जो है आपकी कितनी है, इनकम सर्टिफिकेट आपको बनवा लेना है, पचास हज़ार से कम इनकम आपको दिखानी है। उसके बाद सेव एंड कंटिन्यू कर देना है। उसके बाद ऑक्यूपेशन एंड स्किल्स, ऑक्यूपेशन कहते हैं भाई आप व्यवसाय क्या करते हो, यानी काम धंधा क्या करते हो, तो आपको इसमें occupation are you F platform worker आपको नो पर क्लिक कर देना है। उसके बाद प्राइमरी ऑक्यूपेशन यानी ये सेलेक्ट कर लेना है, सेकेंडरी एक धंधा कर लेना, फिर दूसरा जो इसमें ई श्रम वालों को दे रखे हैं वो हमने आपको ऑलरेडी बता रखे हैं। उसके बाद फाइल चूज कर कर नीचे चले जाना है। फिर आपको इसमें बैंक डिटेल आपको फिल करनी है साथियों, जैसे हमने यहाँ फिल कर रखी है, हमने इसलिए शो नहीं कर रहे आपको ये साथियों, क्योंकि प्राइवेसी का उल्लंघन होता है अगर हम अपना डाटा दिखाएं। या bank account number, bank number, bank holder number, I F S C code, bank name और ब्रांच नेम यहाँ फिल कर देना है। हम फिल करते हैं, फिर इसको सेव एंड कंटिन्यू करते हैं। चैनल सब्सक्राइब जरूर करें भाई। सेव एंड कंटिन्यू क्लिक करने के बाद साथियों यहाँ हमने अभी अपना सारा डाटा फिल कर दिया, बैंक अकाउंट नंबर फिल कर दिया, ये सारी चीज़ें फिल करने के बाद यह फिर साथियों जैसे ही आप सेव एंड कंटिन्यू करोगे उसके बाद आपका प्रीव्यू पूरा का पूरा फॉर्म खुल के आ जाएगा, जिसमें जो अभी अभी आपने भरा है वो सारी डिटेल्स आपकी यहाँ खुल जाएंगी। जैसे यहाँ पर्सनल डिटेल में हमने जो मोबाइल नंबर दिया हमने यहाँ से मिटा दिया है क्योंकि ये उसका उल्लंघन होता है। साथियों ये नीचे तक पूरा आ जाता है, जो फॉर्म अब तक आपने कंप्लीट किया है आपको वो पूरा का पूरा यहाँ आ जाता है। आपको इसमें एक इनकम सर्टिफिकेट बनवा लेना है, एक आपको जो आप काम करते हो उसका सर्टिफिकेट बनवा लेना है। वो आप जो है सीएससी वाला आपका इनकम सर्टिफिकेट और ये चीज़ें पाँच मिनट के अंदर बना के दे देगा। साथ ही उसके बाद नीचे आना है, are you looking for a job, यदि आप काम के लिए देख रहे हो लास्ट वाला जो ऑप्शन है इसके अंदर वो ढंग से देना है। आई आई अंडर टेन इस पर टेक इस पर कंसेंट दे देनी है और नीचे जो ऑप्शन है are you looking for a job, तो इस पर जो है यस क्लिक करना है आपको, हाँ भाई मुझे जॉब चाहिए। उसके बाद आपको सबमिट पर क्लिक कर देना है। जैसे ही सबमिट पर क्लिक करोगे ये इसका प्रोसेस है, कुछ भी तो नहीं है e shram card को बनाने के लिए। mobile से आप आसानी से बना सकते हो। अपडेट प्रोफाइल कुछ अपडेट करना है तो आप अपडेट कर सकते हो, वरना डाउनलोड यू कार्ड। साथियों e shram card को यू ए एन कार्ड भी बोला जाता है। ये इसमें जो नंबर होता है इसे यू ए एन नंबर बोला जाता है। साथियों उसके बाद जैसे इस पर क्लिक करोगे आपका e shram card बन के आ गया। तो उम्मीद है जानकारी पसंद आई होगी। बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप हमने आपको भरकर दिखाया है। साथियों ये इसका पूरा ए टू जेड प्रोसेस होता है। घर बैठे पाँच मिनट में आप बना सकते हो। दो सर्टिफिकेट मैंने बना बता दिए आपको जो आपके पास होने चाहिए, जो इसमें आपको अपलोड करने हैं, जो आपको बनवाना है। educational वाला आपके पास रहता ही है। तो फिलहाल इतना ही। चैनल सब्सक्राइब जरूर करें। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।